नमस्कार, मैं नाजमीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Maharashtra की राजनीति में eknath shinde जो यहाँ पर महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए नजर आते हैं, तो वहीं uddhav thackeray अब अपनी चुप्पी तोड़ते हुए भी दिखाई देते हैं। eknath shinde यहाँ पर अपने मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए दावेदारी पेश करते हुए नजर आते हैं कि आने वाले वक्त में भी वही मुख्यमंत्री रहेंगे, लेकिन यहाँ पर devendra fadnavis को साइडलाइन कर दिया जाता है। अमित शाह से eknath shinde मुलाकात करते हैं, लेकिन इन पूरे मामले पर uddhav thackeray ने अभी तक अपनी चुप्पी नहीं तोड़ी थी, वो अब यहाँ पर बोलते हुए नजर आ रहे हैं और सीधे तौर पर प्रधानमंत्री narendra modi को घेर रहे हैं और eknath shinde पर पलटवार करते हुए नजर आ रहे हैं। किस तरीके से uddhav thackeray के हाथों से eknath shinde ने कुर्सी छीनी थी और Shiv Sena की कमान छीनी थी, उसी को याद करते हुए uddhav thackeray ने कहा कि ये सब कुछ यहाँ पर प्रधानमंत्री narendra modi के इशारों पर हो रहा है, क्योंकि हर राज्य में अपनी सत्ता बनाने के लिए प्रधानमंत्री narendra modi हर रणनीति का आजमाते हुए नजर आते हैं। तो ऐसे ही Maharashtra में आजमाई जा रही है और यहाँ पर प्रधानमंत्री narendra modi के इशारों पर eknath shinde काम करते हुए नजर आ रहे हैं। अब ऐसे में यहाँ पर सिर्फ प्रधानमंत्री narendra modi Maharashtra में क्या कर रहे हैं उन बातों को लेकर भी नहीं, बल्कि यहाँ पर अब प्रधानमंत्री अमेरिका दौरे पर गए हैं और किस तरीके से उनका भव्य स्वागत हो रहा है और किस तरीके से अमेरिका में प्रधानमंत्री narendra modi के नाम की थाली दी जाती है, ये सारी चीजों का खुलासा करते हुए uddhav thackeray नजर आते हैं। और वो कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि मणिपुर जल रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री narendra modi अमेरिका दौरे पर गए हैं और वहां पर फोटो क्लिक करवाते हुए नजर आ रहे हैं, अपनी नाम की थाली खाते हुए नजर आ रहे हैं। वहां पर भव्य स्वागत हो रहा है, लेकिन मणिपुर में जाने का टाइम प्रधानमंत्री narendra modi को नहीं है। तो ऐसे में जो सवालिया निशान खड़े किए गए हैं, ऐसे में uddhav thackeray ने साफ तौर पर बता दिया है कि अब यहाँ पर ना तो प्रधानमंत्री की चलेगी, ना ही eknath shinde की चलेगी। अब तमाम विधायक उनके समर्थन में आ रहे हैं और यहाँ पर अब वो अपनी सरकार बनाते हुए नजर आएंगे। अब इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।